नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जीवन में धन की बरकत रुक जाती है, तब हम महालक्ष्मी जी को याद करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, आपके घर की जो महिलाएँ हैं वो भी लक्ष्मी की अवतार हैं, उनकी ही रूप है। अब आप उन्हें जैसे रखेंगे वो वैसे ही बन जाएंगी। ये बात भी हंड्रेड परसेंट सत्य है। वैसे अपवाद के रूप में कुछ गलत भी हो सकता है, उल्टा पुल्टा हो सकता है, लेकिन आज हम कुछ भी आपको नहीं बोलकर सिर्फ ये बताएंगे, अगर जीवन में धन की बरकत नहीं हो रही, आप कर्ज में फंस गए हैं, तब महिलाओं की पायल आपको कर्जों से मुक्ति दिला सकती है और धन की बरकत भी होने लगेगी। लेकिन करेंगे क्या? शुक्रवार के दिन पायल चांदी की खरीद कर ले आइए। पतला मोटा वो मायने नहीं रखता, आप ले आइए। आपकी पत्नी है तो आप उन्हें गिफ्ट कर दें शुक्रवार के दिन ही। अब पत्नी एक उपाय करेगी, करेगी क्या? लाल रंग के मखमल या वॉलवेट का जो कपड़ा होता है, मलमल का कपड़ा, उसमें इस चांदी के पायल को अच्छे से रखकर माँ लक्ष्मी को अर्पित कर दें और वहीं पर बैठकर श्री सुक्तम का पाठ करें या फिर ओम श्रीं श्रीय नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं। आप कनकधारा स्तोत्र का पाठ भी कर सकते हैं और ठीक पंद्रह से बीस मिनट के बाद इस पायल को आपको उठाना है। लेकिन पहले माँ से प्रार्थना कीजिएगा कि माँ, इस पायल की जो घुंघरू जैसे बजेगी बिल्कुल वैसे ही घर में झमाझम धन की बारिश कीजिए। और जीवन में परेशानी है, कर्ज से पति परेशान है, जीवन में धन नहीं आ रहा, बरकत नहीं है, बरकत दीजिए। यकीन मानिए, उस पायल को आप उठाइए और प्रार्थना करने के बाद पायल को आप पहन लीजिए। आप देखिएगा आपके पति कर्ज से भी मुक्त होने लगेंगे, धन भी आने लगेगा और कहीं फंसा हुआ रुका हुआ धन है तो वो भी वापस मिल जाएगा। करके देखें, जरूर लाभ होगा। अब हम बताते हैं, अगर किसी लड़की की या लड़का का, कभी-कभी क्या होता है, लड़कियों की शादी नहीं हो पाती, उम्र बीत रही है, माँ पापा बहुत परेशान होते हैं, भाई बहन लोग परेशान होते हैं, तब क्या करेंगे? तब ऐसे में चांदी की एक नई पायल ले आएं। अब 21 दिनों तक चांदी की पायल को गंगा के जल में डुबो कर रख दें। आप माँ हैं, आप ये उपाय कर सकते हैं। अब 21 दिन हो जाने पर 21वें दिन इस पायल को गंगा जल से निकालें, अच्छे से पोंछ कर आप भगवान के चरणों में रख दें। आप जिस भी भगवान को मानते हैं वहीं पर रख दें और भगवान से प्रार्थना करें, आपकी बेटी का विवाह नहीं हो पा रहा है, आपके बेटे का नहीं हो पा रहा, प्रभु जल्दी से शादी हो जाए। देखिएगा बहुत जल्द शादी हो जाएगा और शादी होने के बाद आप अपनी बेटी को या बहू को ये पायल दे दें, वो पहनेंगी भगवान का आशीर्वाद के रूप में। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे।